प्रदेश के मुखे मंतरी मनोहर लाल द्वारा कॉंग्रेस की राष्ट्री अध्यक सोनिय गांदी की तुलना मरी हुई चुहिया से करने पर कॉंग्रेस में गहरा अक्रोष प्याप्त है जिहां इस पर टिपनी करते हुए प्रदेश कॉंग्रेस के सची पंकच पुनिया ने कहा कि मुखे मंतरी वैसे तो महिलाओं के सम्मान की बात करती है लेकिन यहाँ पर मुखे मंतरी ने कॉंग्रेस की राष्ट्री अध्यक सोनिय गांदी का अफमान किया है इस पर उन्हें सार्जनिक तोर पर माफी मांगनी चाहिए प्रदेश कॉंग्रेस के सची पंकच पुनिया ने प्रेस वारता करते हुए बताया कि जीत की संभावना के एहंकार में चूर मुखे मंतरी से और क्या आशा की जा सकती है उन्होंने गिरी हुई और महिला विरोधी मांसिक्ता का परिचे दिया है मुखे मंतरी क्या जाने की परिवार और महिलाओं का सम्मान क्या होता है उन्होंने कहा कि मुखे मंतरी की इसी शैली के कारण करणाल के लोग उनसे खासे परिशान है और हर वर्ग के व्यक्ति नाराज हैं। बलकि अपने सम्मान के लिए लडने वाले हैं। बलकि अपने सम्मान के लिए ले हैं। ये वो पांच-छे लोग ही मुख्य मंत्री को जितवा देगे उनको करनाल के लोगों से करनाल की जनता से वोटों की जुर्ट नहीं है। नीच से नीच इन्सान ऐसी सोच रख सकता है किसी बेटी के बारे में, जो उसको मरियो इचुईयां बता सकता है तो ऐसे जैसे लोगों को खुला छूड़ना भी नीच जी है करनाल के अंदर इनको दो कहीना की पागल खाने के अंदर डाल देना चाहिए और अगर सरकार नहीं जालेगी तो जनता इनका जवाब 21 तारीकों देगी जो बेटियों का माताओं बैनों का समान करना नहीं जानते तो ऐसे लोगों को इतनी परतिष्थित कुर्शी पर मुख्यमंत्री के जो अमिध्वार मुख्यमंत्री जो थे और आगे भी उमिध्वार बनके घुमते हैं मु इसे ही लेटेश रबरे पाने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वारी